आज atul pradhan को पहले पूरे सत्र के लिए निष्कासित किया गया, फिर एक दिन के लिए, फिर एक घंटे के लिए। आखिर ऐसा क्या हो गया atul pradhan, बताइए।
देखिए, मेन आपका ध्यान आकर्षित होना चाहिए उस विषय पर जिस विषय के लिए हम वेल में गए। हम वेल में गए जो कानून की और संविधान की धज्जियां उड़ाई इन लोगों ने। और आप सोच के देखिए, जिन बाबा साहब का आज पुण्यतिथि है, जिनकी परिनिर्वाण दिवस है, जिन्होंने संविधान को दिया, हमें अधिकार दिया इस चीज़ का कि हम लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बातों को उठा सकते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, क्या सदन की कार्रवाई लाइव नहीं होती? सदन की कार्रवाई लाइव चलती है। फिर भी माननीय अध्यक्ष जी ने कोई बात कही, क्योंकि वो वहाँ पर जो हैं विधानसभा के अध्यक्ष हैं और हमारे हम लोग वहाँ के सदस्य हैं, तो उनकी बात माननी चाहिए, हमने मानी। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ कि हमने जो विषय उठाया उसको कितनी गंभीरता से लिया गया।
नहीं, फेसबुक लाइव जो है वो परंपरा नहीं है और आपने उस परंपरा का उल्लंघन किया तो विधानसभा अध्यक्ष ने आपको सस्पेंड किया।
देखिए, ये देखिए, आप ये समझिए कि परंपराएं विधानसभा अध्यक्ष जी ने बहुत सारी नई डाली हैं। पहले टेबलेट यहाँ पर कहाँ होता था, पहले यहाँ पर मोबाइल कहाँ थे, जब ये सदन बना तब मोबाइल फ़ोन कहाँ थे। तो अभी जिस चीज़ की जानकारी हमें नहीं थी, नहीं थी, लेकिन अगर जनता को, लोगों को हम लोग ये बता रहे हैं कि क्या हो रहा है, तो ये, ये चीज़ तो सदन भी बता रहा है। लेकिन मुद्दा क्या था? मुद्दा था रामपुर का उपचुनाव, खतौली का उपचुनाव, मैनपुर का, मैनपुरी का उपचुनाव। वहाँ पे जो धांधली हुई है, वहाँ पे जो पुलिस का उपयोग किया गया, वहाँ पर जो प्रताड़ित किया गया लोगों को, पार्टी का नाम पूछकर आपको रेड नोटिस जारी किए जा रहे हैं, पुलिस जा रही है, पूर्व विधायकों के घर दबिश दी जा रही है, रास्ते में लोगों को रोका जा रहा है, पार्टी, समाजवादी पार्टी का नाम लेकर लोगों की गाड़ियां सीज की जा रही हैं। उसको लेकर चुनाव आयोग को भी शिकायत की, हमने सदन में उस विषय को उठाया। देखिए रेश भाई, आप भी यहाँ सदन को बहुत दिन से कवर करते हैं, सब चीज़ को देखते हैं, जानते हैं। हम लोग ये कहना चाहते हैं तानाशाही चरम पर है, ये सरकार सिर्फ तानाशाही के बल पर चल रही है। अब सदन में सदस्य अपनी बात को, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी होती हैं सदन में, माननीय अध्यक्ष जी को ये बात सही नहीं लगी, नहीं लगी, वो नियमों के तहत नहीं आती थी, नहीं आती थी तो हमने कह दिया कि पुनः इसकी नहीं होगी चीज़ें।
आपको पश्चाताप है? गलती मान रहे हैं आप?
किस चीज़ की गलती मान रहे हैं? क्या कौन सा जुर्म कर दिया भाई? किस चीज़ की गलती मान लें? जो वहाँ की कार्रवाई है वो भी लाइव होती है। आप, आप क्या नाम टीवी पर बैठ के नहीं देखते वहाँ की कार्रवाई लाइव? तो वहाँ पर अगर कोई चीज़ थी जिसकी जानकारी नहीं थी तो वो चीज़ हम लोगों ने कर दी तो ठीक है, आगे, आगे, आगे आने वाले समय पर नहीं देखी जाएगी।
आपको माफी मांगने के लिए बोला गया, माफी मांगा?
देखिए नहीं, माफ़ी मांगने के लिए कौन बोलेगा और किस चीज़ की माफ़ी भाई? हमने कह दिया पुनरावृत्ति नहीं होगी, बात खत्म। अध्यक्ष जी का सम्मान है, उनके सम्मान को हम लोगों ने रखा और उन्होंने जो आदेश दिया हमने माना।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
शुक्रिया।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।